पुलिस बदमासों की तलास करने की बात कह रही है लेकिन जिस तरह से पुलिस का रवया है उससे लगता नहीं है कि चोर पुलिस की पकड में आएंगे सिमरिया थाना छेत्र के साहपूर में एक ही परिवार की तीन घरों में चोरी की वारदात को अंजाम देकर बदमासों ने छेत्र में भै का वातावरन उत्पन्ने कर दिया है मिली जानकारी के अनुसार सिमरिया थाना छेत्र के साहपूर निवासी भोला तिवारी उनके दो चाचा के घर सेद लगा कर घुसे बदमासों ने नगदी सहित सोने चादी के जेवर उडा ली सुबह जानकारी हुई तो हरकंप मज गया आनन फानन में पुलिस को सूचना दी गई तो मौके पर पहुँची पुलिस और डॉग स्कॉर्ट को बुलाया लेकिन कोई साक्ष पुलिस के हाथ नहीं लगे हैं वही कोतवाली थाना च्षेतर के असोग नगर निवासी प्रभाकर साहो के घर को बदमासों ने निसाना बनाया और सोने चादी के जेवर सहित अन्य सामान चुरा ले गया हैं राजेश कुमार सुकला के घर का ताला तोड़कर घुसे बदमासों ने सोने चादी के जेवर और नगदी चुरा ले गए पीडित को जानकारी हुई तो शिकायत दर्च कराई लेकिन अभी भी पुलिस की पकड़ से बदमास दूर है रायपूर कर्चुरियान थानच्षेट के सिर्खिनी निवासी कौसलेस गौतम के घर को भी बदमासों ने निसाना बनाया और सोने चादी के जेवरात सहीद नगदी चुरा ले गए जिस तरह से बदमास दिन दहाडे और पूरी रात आतंक मचाते हैं उससे गाउ से लेकर सहर तक लोग भैपून जीवन व्यतीत कर रहे हैं अभी गद्दिवस नईगडी थाना छेत्र में हुई चोरी के साथ अन्य चोरियों का पुलिस सुराग नहीं लगा पाई कि आधा दरजन चोरी की बारदातों को अन्जाम देकर बदमासों ने पुलिस को एक बार फिर चुनौती दी है लेकिन पुलिस वही जाज परताल करने की बात कहकर पल्ला जहाड रही है सबसे बड़ी बात तो यह है कि आरोपी पकड़े नहीं जाते और अगर पकड़े भी जाते हैं तो उनसे चोरी का सामान बरामद नहीं होता जिसके चलते चोरों में पुलिस का खौफ नहीं है और लोगों की गाड़ी कमाई पलक जपकते चुरा ले जाते हैं इन दिनों पुलिस का हागा अभियान भी पस्त है और कंट्रोल रूम में दम तोड़ रहा है और ना ही रात रिगस्त हो रही है जिसके चलते खुले आम चोरी की घटनाएं घटित हो रही है करिए तक है नहीं है को अब जाएं कि उन्हाएं कि अदिक नहीं है कि शुटा क्योंबा से खुदे पता कर जाएं वह सिनके जावे करी यह रोड रही है क्यों पार पारे से नहीं है इस मेरे बाध कर रहे हैं दुराएं फरी तम बादी। रहे हैं थाक भारे हैं ताकर बाहर होई कि दूखा कर रहे हैं यहां हमारा आग भाई तो के चिला अचिज का है नष्पकार जार्या जार्या जार्या